स्वागत है आप सभी का मेरे इस channel the divine power double one double one में। तो, तो कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे एंड पॉजिटिव ज़रूर होंगे। तो चलिए आज मैं चेक करने वाली हूँ कि कल रात की आपके पार्टनर की एनर्जी कैसी थी। हम्म, आपका फेवरेट टॉपिक है ये। मुझे इतने मैसेज आते हैं भाई, मैं क्या करूँ वाईटी वालों का। तो चलें चेक करते हैं। मेरे मेरे कैमरे को पहले ही हो गया कि क्या आने वाला है। <laughs> तो चलें चेक करते हैं कि आपके पार्टनर की कल रात की FEELINGS आपके लिए क्या थी, क्या चल रहा था उनके दिल और दिमाग में। खुश हो जाइए, पॉजिटिव हो जाइए एंड देखते हैं कि ऐसा क्या सोच रहे थे वो। ठीक है, तो रीडिंग जर्नल है, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। जो नए सब्सक्राइबर आए हैं मेरी इस प्यारी सी ब्यूटीफुल सी सोल फैमिली में, आप सभी का तहे दिल से welcome है and thank you so much जिन्होंने सुपर thanks bye करा है। तो प्लीज़ कीजिए ना, मेरी हेल्प कीजिए, जल्दी जल्दी बाय कीजिए, स्मॉल अमाउंट ही सही लेकिन बाय तो कीजिए, ओपन तो कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि क्या आता है। तो क्या करना है, हम्म, निकाल लीजिए अपने PERSON की पिक्चर को, देखिए उनको बहुत प्यार से प्यार से देखिएगा, गुस्से से नहीं देखना है, फिर गुस्से वाली आ जाएगी एनर्जी। तो प्यार से देखना है, तीन बार लेना है उनका नाम अपने नाम के साथ। जब मैं कैंडल लाइट करूंगी तो बार बार उनका नाम दोहराना है। कैंडल की फ्लेम में जो फ्लेम होगी ना, उसमें उनका फेस देखना है, फिर आपने वाटर में देखना है उनका चेहरा सुंदर सा। चलिए देखते हैं कि क्या आता है। रीडिंग अच्छी आती है, पॉजिटिव आती है तो क्या कर देना है, यस, लाइक करना है, वीडियो को शेयर करना है। चैनल पे अगर घूमते घूमते यूट्यूब पे स्क्रॉल करते करते आपको ये वीडियो मिली है तो ये आपके लिए उस समय का मैसेज होगा, क्योंकि मेरी जो वीडियोस होती हैं, रीडिंग्स होती हैं, वो टाइमलेस होती हैं, कभी भी आप देख सकते हो बिंदास। ठीक है, तो चलिए देखिए इसको, ध्यान दीजिए अपने पार्टनर की पिक्चर को देख लीजिए, तीन बार दीजिए उनका नाम अपने नाम के साथ, अच्छे से गेस कीजिए, चाहे तो वीडियो को आप पॉज कर सकते हो। तो यूनिवर्स इस समय मेरे व्यूअर्स जो ये वीडियो देख रहे हैं एंड जिस भी PERSON के बारे में सोचते हुए ये रीडिंग देखने वाले हैं, तो उनके पार्टनर की कल रात की एनर्जी कैसी थी, क्या सोच रहे थे, क्या चल रहा था उनके दिल में, कैसी हलचल रही उनकी नींद में, कैसा खलल डाला है मेरे जो व्यूअर्स हैं उन्होंने, तो बताइएगा कि क्या चल रहा था कल रात उनके थॉट्स में, उनकी FEELINGS में, उनके इमोशंस में। गाइड कीजिएगा। हे महादेव, हे शिव शक्ति, मेरे प्यारे Bappa, Radha Krishna, archangel Michael, please all spirit guides मेरी हेल्प कीजिएगा। आउच, ये देखो, आहा हा हा, डाल दिया पहले ही।
चल रहे थे वो आपकी याद में। <laughs> दी आपको क्या हो गया? कुछ नहीं हो गया। मैं सोच रही हूँ कि तुम लोग हंस लो, थोड़े से काम डाउन हो जाओ, पैनिक मत करो। मेरे कैमरे को क्या हो गया? मुझे तो छोड़ो, मेरे कैमरे को भी कुछ हो गया। चलो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि कल रात की FEELINGS क्या थी। ओके जी, ओहो बहुत जल्दी जल्दी आ गए। हम्म, आप दोनों एक दूसरे से बात नहीं कर रहे हो। मेरे कुछ व्यूअर्स हैं जो कि अनब्लॉक हैं, लेकिन बातचीत बिल्कुल बंद है। कल रात आपके पार्टनर ने आपके बारे में खूब सोचा है, खूब आपको स्टॉक किया है। कल तो जेम्स बॉन्ड ही बने हुए थे, इन्होंने काफ़ी अच्छा खासा आपको स्टॉक करा है। एक चेयर पे बैठे हैं, मुझे कुछ इस तरह से इनका विजन आ रहा है कि एक चेयर पे बैठे हैं, अगर ये स्मोक करते हैं तो स्मोक भी कर रहे थे, ड्रिंक भी कर रहे थे और बहुत ज़्यादा आपके बारे में सोच रहे थे। आप दोनों <clears throat> एक दूसरे को लेकर काफ़ी, एक दूसरे के साथ ना कनेक्शन फील करते हो आप दोनों ही। आज भी आपको एक कनेक्शन सा फील होता है अपने पार्टनर के साथ। कल रात इन्होंने आपको बहुत ज़्यादा याद किया है, आपके साथ बिताए हुए हर एक पल को इन्होंने बहुत ज़्यादा मिस किया है। आपको स्टॉक भी किया है और ये जानने की कोशिश की है कि आप कब ऑनलाइन होते हो और आप क्या पोस्ट डाल रहे हो या आजकल आपने कौन सी पोस्ट डाली हुई है। एंड ये भी देख रहे थे कि अरे ये किसने इसको फ्रेंड, फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजी है, अरे ये कौन है जिसने, जिसने इसकी पिक्चर को लाइक करा है। मतलब काफ़ी ना शौक में थे। 440 का झटका लगा है रात को इनको। आपको अच्छा खासा स्टॉक करा है और देखा है कि कौन कौन नया बंदा आपकी लाइफ में आया है, किसने आपको अप्रोच करा है। अरे धुआँ निकल रहा है, क्या रखा है किचन में, चेक कर लो, ध्यान दो, स्मोक तो नहीं कर रहे हो रीडिंग देखते हुए। हम्म, ओके। इन्होंने आपकी ना जो फेसबुक थी या कहीं भी जहाँ पे आप कहीं पोस्ट डाल रहे हो, स्टेटस डाला है, स्टोरी, इंस्टाग्राम, कहीं से भी ना आपको इन्होंने चेक करा है और देखा है कि ये कौन है, ये कौन है, ये नया कौन है। मतलब ऐसे देखते गए हैं और सोचते रहे हैं कि अरे ये क्या हो गया, मेरे जाने की देर थी और ये सब कौन आ गया इसकी लाइफ में। कुछ अच्छा भी लगा और कुछ जलने की बू भी आई मेरे को यहाँ से। मेरे ख्याल तभी धुआँ निकला, इनका दिल जल रहा था कल रात को, अरे ये कौन आ गया इसकी लाइफ में, ये इसने इसकी पिक्चर क्यों लाइक करी है, इसने ऐसे कपड़े डाल के पिक्चर क्यों डाली है। जो न्यू एंट्रीज आपकी सोशल मीडिया पे आई है ना, उनको, उनको भी स्टॉक करा है कि ये बंदा कौन है, ये बंदी कौन है, क्या ये इसके ऑफिस में है, ये कैसी इसने पोस्ट डाली है, इसने इसको लाइक क्यों करा है। कल कुछ इस तरह का मुझे सिनेरियो दिख रहा है। फुटप्रिंट बने हैं तो भाग कर ये आपके पास आना चाहते हैं।
ये इसने किसके साथ जोड़ के पिक्चर डाली है, क्यों इसके कंधे पे हाथ रखा है, ये कौन है जिसने इसके कंधे पे हाथ रखा है, ये इसको ऐसे हाथ पकड़ा है। मतलब देख देख के ना कल ये पापड़ बन गए हैं, भुन गए हैं ये कल। हम्म, काफ़ी सोचा है एंड इनका दिल था उसी समय आपको फ़ोन करने का और आपको बोलने का। हो सकता है कि आपने सोशल मीडिया पे कोई ऐसी पिक्चर अपलोड करी है जिसको देखकर इनको बहुत गुस्सा आया है, जो कि इनको पसंद नहीं होगा। हो सकता है आपने कोई ऐसी कपड़ों में पिक्चर डाली है जिसको जिसको देखकर इनको लगा है कि नहीं ये अच्छा नहीं किया, ये इसको ऐसे कपड़े नहीं डालने चाहिए थे, इसको मुझसे पूछना चाहिए था। हम्म, काफ़ी अट्रैक्शन फील किया है इन्होंने और ये भी देखा है कि आपके अंदर एक चेंज आ गया है, क्योंकि इनको ना एक्सपेक्टेशन नहीं थी आपसे कि आप इतने अच्छे से बढ़ जाओगे, क्योंकि पहले जो आप इनको एक जेस्चर देते थे, इनके पीछे भागना, स्टोरी डालना, सैड स्टोरीज डालना, स्टेटस डालना, डीपी हटा देना, ठीक है, इनके पीछे पीछे आना, तो अब इनको ये महसूस हुआ है कि ये तब्दीली आई तो आई कैसे, इतना बड़ा चेंज, इतना ये मुझे क्या भूल गई है क्या, ये मुझे भूल गया है क्या, इसको क्या हुआ है, ये ऐसे कैसे, क्योंकि इनको एक्सपेक्टेशन नहीं थी ना आपसे कि आप ऐसे भी चेंज हो सकते हो, आपके अंदर भी बदलाव आ सकता है। अगर जनाब आप चेंज हो सकते हो तो सामने वाले ने भी कौन सी हाथों में मेहंदी लगा के बैठे हैं हम लोग, तो ये सोच रहे हैं कि ये कैसे हुआ, ऐसे कैसे हो गया। आपकी लाइफ में वापस आने के बारे में सोच रहे हैं। हम्म, कुछ जलने की बू नहीं आ रही है। हम्म, देखो कैंडल का एक्शन देखो, इनकी आंखें ना गुस्से से लाल हो गई थी कल इन्होंने जो देखा है। ये आपकी, आपके पास वापस आना चाहते हैं। आप देखो कैंडल की फ्लेम को देखो और महसूस करो कि इन्होंने कल कैसा महसूस करा है। आंखें इनकी खुली की खुली रह गई हैं, नींद उड़ गई थी जनाब की। इन्होंने जैसे ही आपकी स्टेटस को या स्टोरी को या इंस्टा पे या एफबी पे कुछ भी देखा है ना, तो मतलब ये रात भर सो नहीं पाए हैं। ये आपकी लाइफ में वापस आना चाहते हैं। इस रिलेशन में अब इनको इस तरह से लग रहा है कि यार ये मैंने गलती कर दी, ये तो अब बिल्कुल चेंज हो गई है या चेंज हो गया है, ये हुआ तो हुआ कैसे, ये तो बड़ी रोंदू सी थी, पीछे पीछे आती थी, अब ये हुआ तो हुआ कैसे। ऐसी बातें सोचते हुए ये आपके पार्टनर मुझे नज़र आ रहे हैं। इस रिलेशन में अब आपके पार्टनर जस्टिस करना चाहते हैं एंड कहीं ना कहीं मुझे यहाँ पे रिग्रेट भी लग रहा है कि इनको कल काफ़ी रिग्रेट भी हो रहा था कि यार ये मैंने क्या कर दिया। हो सकता है कि मैंने उसको इतना पेन दे दिया कि उसने अपने आप को ही बदल दिया। ये बात भी सोचते हुए नज़र आ रहे हैं।
इनको इस तरह से महसूस हो रहा था कि यार जैसे कोहिनूर हीरा होता है ना, कि इनके हाथ से कुछ निकल गया, एक ऐसी चीज़, ऐसी बहुत ही बेशकीमती चीज़ इनके हाथ से निकल गई। इन्होंने कुछ ना कुछ गवा दिया है अपनी बेवकूफ़ियों के कारण। इनको कल इस तरह से महसूस हो रहा था। लेटर वी की एनर्जी आई है। 440 का झटका लग गया इनको, क्योंकि इनको उम्मीद ही नहीं थी कि आप ऐसे कर सकते हो या आप आगे इनके बिना जी सकते हो, क्योंकि इनको इस तरह से लगता था, तो इनको इस तरह से लगता था कि आप तो वो हो जो कि इनके मतलब कि इनकी ना ईगो बढ़ती थी जब आप इनके आगे गिड़गिड़ाते थे कि प्लीज़ क्या हुआ मुझे बताओ। आप मैसेज करते रहते थे, ये सीन करते थे और आंसर नहीं देते थे, आप फिर भी उनसे पूछते रहते थे ये लंबे लंबे मैसेज। तो अब ये सोच रहे हैं कि यार ये तो मैंने कुछ गलत कर दिया, मैंने कुछ तो खो दिया है अपनी लाइफ में। यहाँ पे अगर आप देखोगे आपको एक सैड फेस दिख रहा होगा। हम्म। ये देखो, अगर आपको दिख रहा है तो यहाँ पे एक सैड फेस बना है। बहुत सैड हुए हैं इनको, इन्होंने सोचा नहीं था आपके अंदर इस बदलाव के बारे में, ये आपके पास वापस आना चाहते हैं। इन्होंने आपको हमेशा इनके इर्द गिर्द घूमते देखा है। तो कल ये सोच रहे थे कि अब तब भी मैं कहूँ कि ये मेरे पीछे क्यों नहीं आती है, सैड स्टेटस क्यों नहीं लगाता है, ये स्टोरी क्यों नहीं डाल रहा है, ये अब ऐसे मुझे इग्नोर क्यों कर रहा है। अब मुझे समझ आई है कि ये इसके अंदर एक चेंज आ गया है, या तो इसकी लाइफ में कोई आ गया है। इनको कुछ इस तरह से भी महसूस हो रहा था कि जैसे आपकी लाइफ में कोई आ गया है या आप मूव ऑन कर गए हो। बहुत नेगेटिव सोचा है रात भर इन्होंने, रात भर सो नहीं पाए हैं, करवटें बदलते हुए मुझे आपके पार्टनर नज़र आ रहे हैं। काफ़ी टेंशन में मुझे आपके PERSON यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। ये ना आप मूव ऑन कर पाए हैं और ना ही इन्होंने आपको कभी मूव ऑन करने दिया है। आपने नोटिस किया होगा कि जैसे ही ये आपकी लाइफ में, इन्होंने आपकी लाइफ में ऑन ऑफ बहुत किया है एंड जैसे ही आप सोचते होंगे कि यार इतना टाइम हो गया है अब ये क्या ही आएगा, और आप मूव ऑन होने के बारे में अभी सोच ही रहे होते हो कि ये इंसान आपकी लाइफ में वापस आ जाता है। तो ये कुछ इनका जेस्चर रहा है इस रिलेशन में। अब ये यूनियन चाहते हैं, इस रिलेशन में यूनियन चाहते हैं, आपसे कटा कटा सा महसूस कर रहे हैं, बहुत बेचैनी फील की है कल रात। ये इनको इस तरह से महसूस हो रहा था कि जैसे आप इनकी लाइफ से, इनके हाथों से निकल गए हो। कुछ प्लानिंग प्लॉटिंग करते हुए भी मुझे आपके पार्टनर यहाँ पे नज़र आ रहे हैं। हम्म।
यहाँ पे एक इमेज बनी है, ये एक बेबी लग रहा है, ये आपके पार्टनर की इमेज है। मे बी इन्होंने कल रात तारे गिने हैं। ये हार्ट बना है, यहाँ पे भी अकेले बैठे हुए हैं, झटका लग गया। यहाँ पे भी एक अकेली इमेज है। काफ़ी अकेलापन इन्होंने कल महसूस किया है, इन्होंने सोचा नहीं था, इन्होंने बार बार उन पलों को याद किया है जब आप दोनों एक दूसरे के क्लोज थे। हम्म, बबल्स आए हैं फिर से आज। ये आपके क्लोज आना चाहते हैं, ये फिर से एक न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं जो मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है। मे बी आप दोनों एक दूसरे के क्लोज आ चुके हो, आप दोनों के बीच में किस हो चुका है, तो उन पलों को भी इन्होंने याद करा है। कल जब इन्होंने आपकी पिक्चर को देखा तो इनको इस तरह से लगा कि आप तो आगे से और खूबसूरत हो गए हो, आप आगे से और हैंडसम हो गए हो, मे बी आपने कोई जिम ज्वाइन करा है, तो जिसके कारण ना इन्होंने आपके अंदर फिजिकली जो आपकी अपेयरेंस थी ना उस उसमें भी एक चेंज देखा है। इनका बहुत मन था आपको अपनी बाहों में होल्ड करने का, और इनके अंदर ना डेस्परेशन मुझे दिखाई दे रही है कि कल ये मतलब इनका मन कर रहा था कि ये रात को उसी समय जिस समय इन्होंने आपकी आपके आपकी खोजबीन करी है, तहकीकात करी है, उसी समय ये आपको फ़ोन उठाते और आपको फ़ोन करके पूछते कि ये क्या है, तुमने ये पिक्चर क्यों डाली है, ये कौन है जिसने तुम्हारे कंधे पे हाथ रखा है, ये तुम हंस कैसे रही हो, तुम हंस रही हो, क्या बात है, क्यों इतनी हंसी आ रही है। मतलब जल बुन के ना इनका कल बन गया है पापड़, वो भी जला हुआ, कुछ इस तरह से मुझे दिखाई दे रहा है। इन्हों ये कल बर्दाश्त नहीं कर पाए हैं। अगर मेरे व्यूअर्स ने अपने ऊपर ऐसा काम किया है तो ये रीडिंग आज उनके लिए हो सकती है, क्योंकि अगर आप आज भी उनकी वेट कर रहे हो, इंतज़ार में बैठे हुए हो, तो ये रीडिंग उनके लिए नहीं होगी। मेरे को इतने मैसेज आते हैं कि दी प्लीज़ हमें कुछ बता दो, मेरे PERSON का कॉल नहीं आ रहा, प्लीज़ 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 आप चेक करो। मैंने ओल्ड वीडियोस में चेक करो, मैंने इतने सारे आपको मंत्रास दे रखे हैं, इतनी सारी मैंने रेमेडीज़ डाल रखी हैं, स्पेल डाल रखे हैं, आप चेक ही नहीं करते हो और फिर मुझे आप मैसेज करते हो। आप प्लीज़ एक बार चेक तो करो, आपको मिल जाएंगी। आप ध्यान से देखो, स्पेल के ऊपर वहाँ पे पिक्चर पे ही पता चल जाता है, थंबनेल चेक कर लो, आपको पता चल जाएगा। फोटो मैनिफेस्टेशन को चेक करो, मैंने उसके ऊपर तीन तीन वीडियो डाली हैं, लव अफर्मेशंस मैंने डाल रखी हैं, आप प्लीज़ उसको एक बार चेक तो करो, ट्राई तो करो, तो आपको बहुत सी रेमेडीज़ मिल जाएंगी। ठीक है, मैंने हाल ही में शायद इसी मंथ में पंद्रह दिन पहले मैंने डाली हैं, और मैंने इतनी वो वाली रेमेडी डालती हूँ जो कि ट्राई एंड टेस्टेड होती हैं, मैं ऐसे फालतू में बेमतलब की कोई भी नहीं डालती हूँ। तो प्लीज़ आप एक बार चेक करो, आप एक बार करो तो सही, और उसको अपने करना है पूरे ट्रस्ट के साथ। आप लोग क्या करते हो, आप कर लेते हो, ठीक है, उस समय कर लिया, रात को बोला, रात को किया, सुबह आप नेगेटिव होके बैठे हो, यार उसका मैसेज नहीं आया, वो मैसेज नहीं करेगा। आप अपने ऊपर नहीं ध्यान देते हो, आप ये नहीं सोचते हो कि रात को मैंने किया है, सुबह मैं अपने ऊपर काम करूँगी। एक अफर्मेशन मैं आपको देती हूँ, इस अफर्मेशन को आप एटलीस्ट 45 डेज तक बोलो। एक ही अफर्मेशन है कि मैं उसके बिना खुश हूँ। बस एक ही अफर्मेशन आपको बोलनी है कि मैं उसके बिना खुश हूँ। इससे क्या होगा, एक तो आप हील होगे, आप, आपके अंदर की जो नेगेटिविटी है वो ख़त्म हो गए, देन फिर आप कोई, अ, अपनी नेक्स्ट आप कोई कर सकते हो, क्योंकि आप अंदर से ही हील नहीं हो। आप कोई भी टेक्निक कर लो, कोई भी टेक्निक इसीलिए काम नहीं कर रही है क्योंकि आप अंदर से ही टूटे हुए हो, आप अंदर से ही इतने नेगेटिव हो कि आप सु-, रात को करते हो, सुबह फिर नेगेटिव हो जाते हो, रात को करते हो, सुबह फिर वही हाल हो जाता है, फिर, फिर वही वेटिंग लिस्ट पे आ जाते हो, और फिर वही आपके होता है कि फ़ोन नहीं आया, मैसेज नहीं आया, यार उसने अनब्लॉक नहीं करा। आप चेक करते रहते हो, आप उनको चेस करते रहते हो। हर बार मैं कहती हूँ आपको अपने पार्टनर को चेस नहीं करना है, उनको अट्रैक्ट करना है। बस सिर्फ आप एक लाइन डेली सुबह उठते ही बोलो, 108 टाइम बोलो, ठीक है, चाहे तो आप, अ, तुलसी माला ले लो, बस अपने लिए, अपने लिए इस बार करके देखो और एक लाइन बोलो, मैं उसके बिना खुश हूँ, मैं उसके बिना इंजॉय कर रही हूँ अपनी लाइफ को। बस इतना बोलना है आपको और कुछ नहीं करना है। आप इतना कर लो बस, आप हील हो जाओगे। आपके अंदर जो दर्द है ना इतना भरा हुआ, वो कम हो जाएगा। ये भी ट्राई एंड टेस्टेड है। आपको क्या लगता है, हम लोग भी इसी चीज़ से, मैं भी इस चीज़ से, इस दौर से ही गुजरी हूँ, तभी मैंने आपको, मैं ट्राई एंड टेस्टेड क्यों कहती हूँ, क्योंकि ये सारी मैंने ट्राई करी हुई हैं और मुझे इसका रिजल्ट भी मिला हुआ है। मैं कोई भी एम ए पोस्ट नहीं डालती हूँ, सिर्फ एक अफर्मेशन बोलनी है, मैं उसके बिना खुश हूँ। अपने पार्टनर का नाम लीजिए, मैं उसके बिना खुश हूँ, ए बी सी डी, मैं तुम्हारे बिना खुश हूँ। आप ऐसे भी बोल सकते हो, जो भी उनका नाम है उनका नाम लीजिए और ये लाइन अफर्मेशन जितनी बोल सकते हो। रात को सोने से पहले बोलो, 108 टाइम बोल लो, ठीक है। इसको आपने 45 डेज तक करो, एक लाइन बोलनी है बस, सिर्फ इस बार अपने लिए करके देख लो, आपको रिजल्ट बहुत अच्छा मिलेगा। जिस दिन आपकी एनर्जी अपने ऊपर आ जाएगी ना, जिस दिन आप अपने पार्टनर से डिटैचमेंट फील करोगे, आपके पार्टनर आपके साथ अटैच्ड होना स्टार्ट हो जाएंगे। इतना तो आप लॉ ऑफ अट्रैक्शन के बारे में जानते हो। तो यहाँ पे भी जैसे अगर मेरे व्यूअर्स ने इस तरह का करा है, अपने ऊपर काम करा है, अपनी ग्रोथ के ऊपर काम करा है, तो उनके पार्टनर उनकी लाइफ में वापस आने वाले हैं। यहाँ मुझे यूनियन की एनर्जी नज़र आ रही है।
कल रात ये नहीं सोए हैं, फिजिकली अट्रैक्शन भी इनको महसूस हुआ है, बहुत फील करा है। मे बी आप दोनों एक दूसरे के क्लोज आ चुके हो, मे बी मेरे कुछ व्यूवर्स फिजिकली भी एक दूसरे के साथ इन्वॉल्व हो चुके हैं, तो वो भी मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है कि आपके पार्टनर उन पलों को याद कर रहे हैं और इनसे बर्दाश्त नहीं हो रहा है कि इनके सिवा किसी और ने आपको टच किया है। कल रात ये बिल्कुल भी सो नहीं पाए हैं, बहुत मिस किया है, पास की बातों को सोचा है और यस डेफिनेटली ये आपको अप्रोच करेंगे। कैसे करेंगे? अगर आपने इस चीज़ के ऊपर काम किया है, अपने ऊपर काम किया है, ठीक है। तो मैं आपके लिए हाजिर हूँ। कुछ भी मैं ये नहीं कह रही हूँ कि मैं फ्री में रीडिंग, मेरे को मैसेज आया था कि दी आपने बोला था कि मैं फ्री में रीडिंग कर दूंगी। देखो मैं ऐसे करने लगी तो फिर मेरा घर कैसे चलेगा, है ना। अगर आप किसी पंडित के पास भी जाते हो ना तो वहाँ भी रेट आप देखो कैसे होते हैं। मेरा आप देखो मेरे जो फीस है ना वो बहुत कम है, बहुत कम। सौ दो सौ रुपया आप खाने में खर्च कर देते हो, लेकिन अगर आप अपने मन की शांति चाहते हो तो सौ दो सौ कुछ भी नहीं है। आप अगर एक क्वेश्चन का आंसर चाहते हो तो सौ रुपया उसके लिए कुछ भी नहीं है। आप एक क्वेश्चन पूछना चाहते हो, अपने मन को सेटिस्फाइड करना चाहते हो तो प्लीज़ आप पूछिए। इंस्टाग्राम पर मुझे आप डीएम कीजिए। तो आप क्या चाहते हो कि फ्री में रीडिंग आपको कहीं भी नहीं मिलेगी, ठीक है। कोई ना कोई रीज़न होता है जो हम लोग यूट्यूब पे आते हैं या हम लोग चाहते हैं। अगर आपको इस तरह से लगता है कि यूट्यूब से हमें बहुत इनकम हो रही है, नहीं, ऐसा नहीं होता। बहुत सारा टैक्स कट जाता है, हमें इतना कुछ भी नहीं मिलता है, इतना नहीं मिलता जितना हम एफर्ट्स करते हैं। सो, इसलिए आपको क्या करना है, आप अगर अपनी रीडिंग चाहते हो, इतनी रेट नहीं है, आप प्लीज़ चेक करो जाकर, इतने रेट नहीं है। सॉरी गाइज अगर आपको आवाज़ आ रही है, मैं ना लेट हो जाती हूँ आजकल, कुछ दिनों से मेरा हो रहा है। मैं सेक्सुअल डेक यूज़ करने वाली हूँ, तो हम आपके पार्टनर की थोड़ी सी एनर्जी यहाँ से चेक करेंगे, ज़्यादा नहीं निकालूंगी क्योंकि इस पे इन चीज़ों पे अब वाईटी वालों ने बैन लगा रखा है, तो मैं कार्ड्स भी ज़्यादा शो नहीं कर पाऊँगी, ठीक है। तो प्लीज़ अगर आप रीडिंग चाहते हो सुपर थैंक्स बाय करो, सुपर थैंक्स बाय कर लो आप, ठीक है। उसमें आप सौ रुपया डाल दो, ठीक है, दो सौ रुपया डाल लो, अपने कुछ क्वेश्चन पूछ लो, दो क्वेश्चन पूछ सकते हो आप मुझसे। इससे क्या होगा, आपने एक तो मेरी हेल्प कर दी और मैंने आपकी हेल्प कर दी। मैंने फ्री में आपसे, अगर मुझे किसी ने सुपर थैंक्स भेजा है, मैंने उनको बोला है कि प्लीज़ स्क्रीनशॉट आप भेज दो और मेरे से दो क्वेश्चन पूछ लो। मैंने तो किसी को मना करा है, मैंने ये फ्री फंड में कहा ही नहीं कि आप मुझे फ्री फंड में दे दो, ठीक है। कोई भी ऐसा नहीं करता है, सब लोग मैंने देखा है फ्री। मेरे को किसी ने बोला था कि दी सुपर थैंक्स मैंने किसी को भेजा था, लेकिन उन्होंने कोई ऑफर नहीं रखी जैसी ऑफर आप रखते हो। तो मैं तो हमेशा ये सोचती हूँ कि मेरा भी तो दिल करता है ना, जब मैं भी इस चीज़ से गुजरी थी तो मेरा भी मन करता था कि प्लीज़ मुझे कोई कुछ बता दे। और मेरे पास जब पैसे नहीं होते थे, इतनी इनकम नहीं थी या इतना सोर्स नहीं था, मैं आ, मतलब कि जॉब नहीं करती थी, तो मुझे होता था कि हाय मैं घर वालों से कैसे पैसे मांगूँ, या अगर मैं जोड़ती भी थी तो इतने हाई रेट होते थे कि मैं किसी से पूछ नहीं सकती थी कि मेरा फ्यूचर क्या होने वाला है। तो इसीलिए मैंने देखो रेट, आप देखो लोगों के, आप दूसरे टैरो रीडर्स पे जाके चेक करो, उनके रेट्स देखो, बीस बीस हज़ार, तीस तीस हज़ार रुपये, एक क्वेश्चन के दो दो हज़ार रुपये। मेरे को, मेरे पास ऐसे आते हैं, मेरे पास ऐसे आते हैं लोग जो कहते हैं कि दी इतना रेट हाई था उनका, क्या ही बताएँ। और मैं ये नहीं कह रही कि मैंने रेट रखा है क्योंकि मैं आपके दर्द को समझती हूँ कि हम अफोर्ड नहीं कर सकते, लेकिन हम ऐसे भी नहीं हैं कि हम सौ रुपया अफोर्ड नहीं, आप उनको जोड़ो, पैसे को जोड़ो। तो चलिए देखते हैं कि यहाँ से क्या निकल के आता है आपके पार्टनर की एनर्जी क्या क्या थी कल रात की, हम चेक करते हैं। तो यूनिवर्स दीजिए उनकी कल रात की एनर्जी मेरे व्यूवर्स को लेकर क्या थी। सेक्सुअली अगर वो सोच रहे थे मेरे व्यूवर्स को लेकर तो क्या सोच रहे थे, मैं ज़्यादा नहीं निकालूंगी, देखते हैं कि यहाँ पे क्या आता है। तो आप प्लीज़ ट्राई करो। ओके, कल रात आपके पार्टनर आपके साथ नाइट ऑफ वैंड्स की एनर्जी आई है। कल रात आपके पार्टनर आपके साथ कहीं, आपको कहीं लेके जाना चाहते थे, ठीक है, ये आपके साथ अकेले में टाइम स्पेंड करना चाहते हैं, ये आपके साथ फिजिकल होना चाहते हैं एंड बहुत से एक्शन इन्होंने सोच रखे थे जो ये कल आपके साथ ट्राई करने के बारे में सोच रहे थे। मैंने वो पिक्चर थी इसलिए मैंने उसको अनफोल्ड कर दिया, फोल्ड कर दिया, सॉरी। The chariot card आया है, ये आपके साथ कुछ इस तरह का सोच रहे थे या ये सीन आपके साथ हो चुका है कि इन्होंने आपकी पीठ पे कुछ लिखा हो और बोला हो कि बताओ मैंने क्या लिखा है। ये आपको अपने साथ अपने बेड पे देखना चाहते हैं। यूनिवर्स और बताइए। ओके, थ्री ऑफ वैंड्स आया है, थर्ड पार्टी सिचुएशन है, आप दोनों का लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशन हो सकता है। तो ये कल आपको, आप सोच रहे थे अगर आप दोनों एक दूसरे से दूर दूर रहते हो तो ये कल आपकी तरफ आने के बारे में सोच रहे थे, ट्रैवल करके आपको अप्रोच करना चाहते थे या ये आपके साथ कहीं ट्रैवल पे जाना चाहते हैं। थर्ड पार्टी सिचुएशन है, इन्होंने सोच रखा है कि इनका कल मन था कि ये आपको कहीं अपने साथ कहीं दूर लेके जाएं और आपके साथ रोमांस करना चाहते थे, जो इनकी एनर्जी में निकल के आया है। टू ऑफ स्वॉर्ड, ये कल डिसीजन नहीं ले पा रहे थे, दो राहे पे खड़े थे कि मुझे क्या करना चाहिए। ये आपको देख, देख रहे थे और काफ़ी मेस्मराइज्ड, काफ़ी अट्रैक्शन आपकी तरफ फील कर रहे थे। ओके, एट ऑफ स्वॉर्ड की एनर्जी आई है, ये कार्ड मैं आपको नहीं दिखा सकती हूँ, तो ये आपके साथ स्टक होना चाहते थे। Twenty eight number, eight number, two number, three number आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। ये कल रात पूरी रात नहीं सो पाए हैं, ये आपके साथ आपकी यादों में ही स्टक रहे हैं।
Wait guys, three of sword की एनर्जी आई है। अब मैं ये भी कार्ड नहीं आपको शो कर सकती हूँ, तो हम ऐसे कर लेते हैं। ओके, थ्री ऑफ सोर्ड आया है। तो कल रात इन्होंने जैसे ही आपकी कोई पिक्चर को देखा है तो इन्होंने काफ़ी <clears throat> अंदर से एक टूटा हुआ फील किया है, काफ़ी हर्ट फील किया है, काफ़ी पेन फील की है। एंड यहाँ मुझे इस तरह से लग रहा है कि आप जो ये रीडिंग देख रहे हो आपकी एज थर्टी टू हो सकती है या थर्टी थ्री हो सकती है या आपके पार्टनर की एज हो सकती है ट्वेंटी थ्री या थर्टी थ्री, देख लीजिएगा। यहाँ मुझे एज कुछ इस तरह से नज़र आ रही है। काफ़ी पेन रही है, कल रात ये सो नहीं पाए हैं। इन्होंने आपको जो देखा है ना तो इनको महसूस हुआ है कि अब आप इनके हाथ से निकल रहे हो, कुछ इस तरह से इन्होंने फील किया है। द वर्ल्ड कार्ड आया है, तो या, ये कार्ड भी मैं आपको नहीं दिखा सकती हूँ। तो आपके साथ ये पूरी दुनिया देखते हैं। जैसे मैंने बोला है कि थ्री ऑफ फ्रेंड्स यहाँ भी आया है, तो ये आपके साथ कहीं ट्रिप पे जाना चाहते हैं। मे बी इन्होंने सोचा है कि नहीं, अब मुझे उसको अप्रोच करना ही पड़ेगा, मैं उसको अपने से दूर जाते हुए नहीं देख सकता हूँ। यहाँ पे ट्वेंटी वन नंबर आया है, हम्म ट्वेंटी नाइन नंबर मेरे को नज़र आ रहा है। देख लीजिएगा ये नंबर आपके साथ कैसे आ, मैच करते हैं। नंबर वन की एनर्जी आई है, एस ऑफ चालीसा। ओके, ये आपके साथ इन्वॉल्व होना चाहते हैं। मे बी आप अपने हस्बैंड या वाइफ के लिए रीडिंग देख रहे हो, तो इन्होंने उस पलों को याद किया है जो ये आपके साथ स्पेंड कर चुके हैं, जब आप दोनों एक दूसरे के क्लोज थे, इंटीमेसी चाहते थे, इन्वॉल्व होना चाहते थे आपके साथ। कुछ इस तरह से भी नज़र आ रहा है। फोर ऑफ कप्स की एनर्जी आई है। मे बी मेरे कुछ व्यूवर्स के पार्टनर उनसे नाराज़ थे, किसी बात को लेकर आप दोनों के बीच में झगड़ा हुआ था जिसके कारण ये आपसे दूर गए थे, लेकिन अब जब से इन्होंने कल आपको देखा है तो इनकी नाराज़गी दूर हुई है एंड ये आपके प्यार के कप को, ये अपना प्यार का कप आपको देना चाहते हैं। नाइन ऑफ कप्स की एनर्जी आई है। यस, ये आपके साथ ही विश फुलफिलमेंट मानते हैं, ये आपको आ, अपने साथ नेट देखना चाहते हैं। नाइन नंबर आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है। ये अपनी हर खुशी आपके साथ देखते हैं। कहीं ना कहीं कल इनको ये रियलाइज़ हुआ है कि नहीं, ये ही मेरी खुशी है, मैं अंदर से क्यों इतना जल रहा हूँ। पहले इन्होंने इस चीज़ को डिनाई करा कि नहीं, मुझे कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा है, किसी से भी फ़ोटो खिंचवाए, किसी के साथ भी जाए, भाड़ में जाए, लेकिन धीरे धीरे इनको एहसास हुआ कि नहीं, यही वो सच्चा प्यार है जिसको मैं ढूंढ रहा था, इसी इसी को मैंने छोड़ा था, लेकिन इतने टाइम के बाद भी अगर मेरे अंदर ये FEELINGS हैं, ये इमोशंस हैं, तो यस डेफिनेटली मैं आज भी इससे प्यार करता हूँ और इस जैसा कोई नहीं है। कल रात इन्होंने आपको बहुत मिस किया है एंड यस डेफिनेटली ये आपके क्लोज आना चाहते थे। एट ऑफ कप्स की एनर्जी आई है एंड फोर ऑफ सोर्ड की एनर्जी आई है। ये आपको स्टेबिलिटी देना चाहते हैं।
आपके साथ शादी करना चाहते हैं, कमिटमेंट चाहते हैं, आपके साथ फैमिली देख रहे हैं। तो कल रात ये सेक्सुअली आपको लेकर काफ़ी अट्रैक्शन फील कर रहे थे, आपके साथ इन्वॉल्व होना चाहते हैं। अगर आप हो चुके हो तो उन उन पलों को याद करते हुए ये नज़र आ रहे हैं। तो अच्छे अच्छे कमेंट कीजिएगा, सुपर thanks bye कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। आपके पार्टनर आपसे बहुत प्यार करते हैं एंड बहुत जल्दी आपकी तरफ आते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। I hope video पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक कर दीजिए। इस एनर्जी को अगर आप चाहते हो मैनिफेस्ट करना तो आपने इस एनर्जी को क्लेम करते हुए कमेंट सेक्शन में लिखना है कि यस डेफिनेटली मेरा पार्टनर मुझसे बहुत प्यार करता है और हम दोनों साथ होने वाले हैं, हम दोनों की शादी होने वाली है, हम दोनों का यूनियन होने वाला है। पॉजिटिव अफर्मेशन लिखनी है, इसको मैनिफेस्ट अगर आप करना चाहते हो क्लेम कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ध्यान रखिएगा, खुश रहिएगा। Bye, take care, love you all.